हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल tettricks पर। मैं हूं निशांत पाठक और आज हम चर्चा करेंगे अपने हिस्ट्री यानी इतिहास सब्जेक्ट की, जिसमें चैप्टर नंबर तीन यानी शुरुआती किसान और चरवाहों चरवाहे को शामिल किया गया है। आपको हमारे इस चैनल पर आगामी ctet की परीक्षा के लिए सभी videos free of cost provide करवाए जा रहे हैं। साथ ही साथ आप इसकी पीडीएफ भी डिस्क्रिप्शन में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, बता सकते हैं कि कौन सा सेगमेंट आपको अच्छा लग रहा है, कौन सी श्रृंखला आपको अच्छी लग रही है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना चैप्टर। साथ ही हम देख लेते हैं सिलेबस में जो आज का चैप्टर है वह शुरुआती किसान और चरवाहों का है। साथ ही साथ जो भी आने वाले चैप्टर्स हैं उनकी चर्चा भी आगामी वीडियोस में की जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं शुरुआती किसान और चरवाहे की। हम इस चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं तो उनकी भी चर्चा कर ले रहे हैं। प्रारंभिक पशुपालक व कृषक लोगों के रहने की प्रक्रिया, खेती की शुरुआत, खेती के लाभ, मेहरगढ़ में जीवन, आग की खोज, पहिए का आविष्कार, इन सब की चर्चा इसी वीडियोस में हम इसी वीडियो में हम करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं प्रारंभिक पशुपालक व कृषक। उपमहाद्वीप के विभिन्न इलाकों में गेहूं, जौ और धान जैसे अनाज प्राकृतिक रूप से उगने लगे थे। लोगों ने इस प्रकार धीरे-धीरे खुद अनाज पैदा करना सीख लिया था। वे कृषि कार्यों में लग गए थे। लोगों ने अपने घरों के आसपास जानवरों को आकर्षित कर उन्हें पालतू जानवर बनाया। वे कुत्ते के जंगली पूर्वज थे। धीरे-धीरे लोग जानवरों को अपने घरों के पास नज़दीक आने को उत्साहित करने लगे। ऐसे जानवर झुंड में रहते थे और ज़्यादातर घास खाते थे। अक्सर लोग अन्य जंगली जानवरों के आक्रमण से इनकी सुरक्षा करते थे और इस तरह धीरे-धीरे वे पशुपालक बन गए होंगे। लोगों के रहने की प्रक्रिया। लोगों द्वारा पौधे उगाने और जानवरों की देखभाल करने को बसने की प्रक्रिया का नाम दिया गया। करीब बारह हजार साल पहले शुरू हुई बसने की प्रक्रिया पूरी दुनिया में धीरे-धीरे चलती रही। कृषि के लिए अपनाई गई सबसे प्राचीन फसलों में गेहूं तथा जौ आते हैं। उसी तरह सबसे पालतू बनाए गए जानवरों में कुत्ते के बाद भेड़ और बकरी आते हैं। जानवर चलते फिरते खाद्य भंडारण का एक तरीका है जिन जिनका प्रयोग मांस के लिए किया जाता था। नवपाषाण युग में औजार भी शामिल थे जिनकी धार को और अधिक पैना करके उन पर पॉलिश चढ़ाई जाती थी। पाषाण युग के स्थलों से कई प्रकार की मिट्टी के बर्तनों का उपयोग किया जाता था। चावल, गेहूं तथा दलहन अनाज का महत्वपूर्ण हिस्सा बन गए थे। इसके साथ साथ लोग कपड़े भी बुनने लगे थे। इसके लिए कपास जैसे पौधे उगाए गए। सूक्ष्म निरीक्षण। मेहरगढ़ यह ईरान जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण रास्ते बोलन दर्रे के पास एक हरा भरा समतल स्थान है। कौन? मेहरगढ़। पिछली क्लास में बताया था कहाँ पर है ये, पाकिस्तान में। मेहरगढ़ संभवतः वह स्थान है जहाँ की स्त्री पुरुषों ने इस इलाके में सबसे पहले गेहूं, जौ उगाना और भेड़ बकरी पालना सीखा था।
यहाँ विभिन्न प्रकार के जानवरों की हड्डियों में जंगली जानवर, भेड़ और बकरियों की हड्डियाँ मिली हैं। इसके अलावा घरों के अवशेष भी मिले हैं, जिसमें चार से ज़्यादा कमरे हैं। नवपाषाण युग के सबसे प्रसिद्ध पुरास्थल में एक तुर्की में है। कौन? मेहरगढ़। यहाँ से राजस्थान से कई चीज़ें लाई जाती थीं और उनका उपयोग किया जाता था, जैसे सीरिया से लाया गया चकमक पत्थर, लाल सागर की पौड़ियाँ तथा भूमध्य सागर की सीपियाँ। कहाँ पर लाई जाती थी? मेहरगढ़ में। <clears throat> पाषाण युग का आरंभिक हिस्सा हिम युग यानी आइस एज के दौरान बीता था। उस जमाने में चारों तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ थी और धरती पर घास न के बराबर होती थी। ग्लोबल वार्मिंग के कारण लगभग बारह हज़ार साल पहले हिम युग का अंत हो गया। साथ ही जीवन जो ज़मीन का एक बड़ा हिस्सा भी साफ हो गया। इसके साथ ही हरित पादप तेजी से पनपने लगे। हरे हरे पौधे के पनपने से जानवरों और मनुष्यों के लिए भोजन की उपलब्धता बढ़ने लगी। यही वह समय था जब आज के ज़माने के कई स्तनधारियों का विकास हुआ था। इससे मांस की उपलब्धता भी बढ़ गई थी। हिमयुग के बाद घास के पौधे पूरी दुनिया में तेजी से पनपने लगे। धान, गेहूं और मक्का जैसे पौधे घास के परिवार के सदस्य हैं, यानी हमारे भोजन का अधिकांश हिस्सा घास के परिवार से मिलता है। यही वह समय रहा होगा जब लोगों ने अनाज का इस्तेमाल करना शुरू किया होगा, जिसमें मक्का, जौ, गेहूं, बाजरा उगाए जाने लगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं आग की खोज की। तो आग की खोज मानव जात के लिए एक बहुत बड़ी क्रांति थी। इससे मानव जीवन अभूतपूर्व ढंग से बदल गया था। ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि जंगल में लगी आग के नतीजे देखकर लोगों ने आग का इस्तेमाल करना सीखा होगा। किसी ने गलती से मांस का टुकड़ा आग में गिरा दिया होगा, फिर उसे पकने के बाद जब चखा होगा तो उसे पके हुए भोजन का स्वाद पता चला होगा। फिर लोगों ने दो पत्थरों को आपस में रगड़कर आग जलाने का तरीका सीखा होगा। कुरनूल की गुफाओं में राख के अवशेष मिले हैं। ये वही कुरनूल की गुफाएं हैं जो कहाँ पर हैं? आंध्र प्रदेश में। और किस पठार पर हैं? ये इस ये पठार जो है ये आप बता सकते हैं कमेंट करके कि आखिर ये किस पठार पर अवस्थित हैं, कौन सी कुरनूल की गुफाएं। इससे पता चलता है कि इन गुफाओं में रहने वाले लोग आग का इस्तेमाल करते थे। नेक्स्ट हम बात करते हैं, आग का इस्तेमाल कई कामों के लिए हो सकता है। आग से पेड़ों को जलाकर जंगल साफ किया जाता था। आग से खाना पकाया जा सकता है। आग के इस्तेमाल से जंगली जानवरों को दूर रखा जा सकता था।
शैल चित्रकला यानी रॉक पेंटिंग क्या है? पाषाण युग के लोग अच्छे कलाकार भी थे। पाषाण युग की गुफाओं में कई रॉक पेंटिंग मिली हैं। भीमबेटका की गुफाओं में कई सुंदर तस्वीरें हैं। अधिकतर पेंटिंग में जानवरों और शिकार को दिखाया गया है। इतिहासकारों का मानना है कि ऐसी तस्वीरों को किसी खास उत्सव के मौके पर बनाया जाता होगा। हो सकता है कि शिकार पर जाने से पहले लोग ऐसी पेंटिंग बनाते होंगे। यह भी हो सकता है कि लोगों को इतना खाली समय मिलने लगा होगा कि अपने आसपास की सुंदर प्रकृति को निहार सकें और उसके बारे में वे सोच सकें। इन पेंटिंग इन पेंटिंग से यह भी पता चलता है कि लोग समूहों में रहने लगे थे। समूह में रहने के कई फायदे होते हैं, जैसे कि एक बड़े समूह में रहने से शिकारियों से सुरक्षा मिलती है। एक समूह आसानी से बड़े जानवर को मार सकता है, जिससे प्रचुर मात्रा में भोजन मिल सकता है। ऐसा माना जाता है कि अक्सर पुरुष ही शिकार पर जाते थे, जबकि महिलाएं गुफाओं में रहकर बच्चों की देखभाल करती थीं। महिलाएं कंद मूल और फल इकट्ठा करती होंगी। बुर्जहोम और गुफग्राल ये कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर, मेहरगढ़ पाकिस्तान, चिरांद बिहार, दाऊजली हेडिंग पूर्वोत्तर क्षेत्र में। कोल्डी हवा उत्तर प्रदेश में, हल्लूर और पय्यमल्ली दक्षिण भारत में, ये आदि स्थल हैं। कृषि के पुरावशेष कौन सी फसल कहाँ से मिली है? तो मेहरगढ़ जो आधुनिक पाकिस्तान में है, यहाँ से जौ, यहाँ से गेहूँ, जौ, भेड़, बकरी और मवेशी मिले हैं। कोल्डी हवा ये कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में, जहाँ से चावल, जानवरों की हड्डियों के टुकड़े मिले हैं। महागड़ा ये भी उत्तर प्रदेश में, जहाँ से चावल, मवेशी, मिट्टी पर खुरों के निशान कहाँ पर मिले हैं? महागड़ा में। गुफकराल कश्मीर, यहाँ से गेहूँ और दाल मिले हैं। बुर्जहोम यह भी कश्मीर में है, जहाँ से गेहूँ, दलहन, कुत्ता, मवेशी, भेड़, बकरी, भैंस आदि के अवशेष मिले हैं। चिरांद जो बिहार में है, यहाँ से गेहूँ, हरे चने, जौ, भैंस, बैल आदि के अवशेष मिले हैं। हल्लूर आंध्र प्रदेश में ज्वार, बाजरा, मवेशी, भेड़, जंगली सुअर के आदि के अवशेष मिले हैं। पय्यमपल्ली यह भी आंध्र प्रदेश में, जहाँ से काला चना, ज्वार, बाजरा, मवेशी, भेड़, जंगली सुअर आदि के अवशेष मिले हैं। तो खेती की शुरुआत, खेती की शुरुआत को मानव इतिहास की सबसे क्रांतिकारी घटना माना जाता है, क्योंकि इसी के साथ बसने की प्रक्रिया की शुरुआत हुई थी। खेती के कारण ही आदमी खाना बदोश जीवन को छोड़कर स्थायी जीवन जीने लगा था। खाना बदोश मतलब घुमक्कड़ जीवन। इतिहासकारों का मानना है कि खेती की खोज सबसे पहले महिलाओं ने ही की होगी। ऐसा इसलिए संभव हुआ होगा क्योंकि महिलाओं को गर्भावस्था और फिर बच्चे के पालन पोषण के दौरान एक स्थान पर ही टिककर रहना पड़ा होगा। किसी एक स्थान पर लंबे समय तक रहने के दौरान महिलाओं और बच्चों ने बीज से पौधे को पनपते देखा होगा। यही देखकर उन्होंने पौधे उगाना सीखा होगा।
नेक्स्ट हम बात करते हैं खेती के लाभ की। खेती से भोजन की आपूर्ति बेहतर हो गई होगी, साथ ही शिकार और भोजन संग्रह पर निर्भरता कम हुई होगी। किसी किसी भी पौधे को फल और बीज देने में महीनों लग जाते हैं, इसलिए फसल की देखभाल करने के लिए लोगों को एक ही स्थान पर टिकने की ज़रूरत हुई होगी। इसी से बसने की प्रक्रिया की शुरुआत हुई होगी। तो खेती के ये लाभ हैं। नेक्स्ट, जब ज़रूरत से अधिक भोजन मिलने लगा तो लोगों को इतना खाली समय मिलने लगा होगा कि अपने बौद्धिक विकास पर भी ध्यान दें। इससे वैज्ञानिक कला और भाषा की क्षमता का विकास हुआ होगा। बसने की प्रक्रिया के साथ साथ समुदायों का आकार बढ़ने लगा। धीरे धीरे समुदाय इतने बड़े हुए कि गांवों का विकास हुआ। यहाँ यह बताना जरूरी है कि गांव उस जगह को कहते हैं जहाँ लोगों का मुख्य व्यवसाय कृषि होता है। भोजन संग्रह से उत्पादन तक, तो जनजाति जो लोग प्रकृति से अधिक निकट रहते हैं और आज भी शिकार, भोजन संग्रह, कृषि जैसे पुराने तरीके से जीविका चलाते हैं, उन्हें जनजाति या आदिवासी कहते हैं। जनजातियों के कुछ लक्षण निम्नलिखित हैं। किसी भी जनजाति के सदस्य छोटे समूह में रहते हैं। जनजाति अक्सर किसी जंगल के नज़दीक रहती है। ऐसे लोग अपनी अधिकांश ज़रूरतों के लिए जंगल के उत्पादों पर निर्भर रहते हैं। जनजातियों की सांस्कृतिक विरासत बहुत समृद्ध होती है। उनकी अपनी खास वास्तुकला, संगीत और चित्रकला होती है। पहिए का आविष्कार। नवपाषाण युग ही वह समय था जब पहिए का आविष्कार हुआ था। पहिए का सटीक डिजाइन बनाने में इंसानों को सैकड़ों वर्ष लग गए होंगे। हो सकता है कि लोगों ने लकड़ी के बेलनाकार लट्ठों को पहाड़ी से लुढ़कते हुए देखा होगा। उससे प्रेरणा लेकर लोगों ने भारी सामान ले जाने के लिए लकड़ी के लट्ठों का इस्तेमाल किया होगा। धीरे धीरे समय बीतने के बाद पहिए का सही डिजाइन बन पाया होगा। पहिए ने आदमी का जीवन बहुत आसान कर दिया। गाड़ी को आदमी या जानवर द्वारा आसानी से खींचा जा सकता है। इससे लंबी दूरी की यात्रा आसान हो गई होगी। बर्तन बनाने वाले वालों ने पहिए का इस्तेमाल चाक के रूप में किया, जिससे बर्तन बनाने में तेजी आ गई। आज पहिए के बिना जीवन की हम कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। हमारे इस्तेमाल की लगभग हर मशीन में पहिए लगे होते हैं, जो आधुनिक दौर का जीवन है। मेहरगढ़ में जीवन, यहाँ पर देख सकते हैं एक पुरास्थल है। मेहरगढ़ बोलन दर्रे के पास स्थित एक हरा भरा समतल मैदान है। इस पुरास्थल से मकानों, बर्तनों, जानवरों की हड्डियों और कब्रों के अवशेष मिले हैं। घरों का आकार आयताकार होता था। उन्हें पत्थर की सिल्लियों से बनाया जाता था। एक घर में अक्सर चार कमरे होते थे। इनमें से एक कमरे का इस्तेमाल संभवतः अनाज के भंडारण के तौर पर होता था। कहाँ पर? मेहरगढ़ में। नेक्स्ट हम देखते हैं कब्र। कब्रों से मिलने कब्रों के मिलने से पता चलता है कि मृतक का अंतिम संस्कार किया जाता था। कब्रों से कई रोचक जानकारियाँ मिलती हैं। एक कब्र से आदमी के कंकाल के साथ बकरियों के कंकाल भी मिले हैं। इससे पता चलता है कि लोगों को यह विश्वास था कि मरने के बाद भी जीवन होगा। लोगों को यह भी लगा लगता रहा होगा कि मरने के बाद भी भौतिक सुविधाओं की ज़रूरत होती होगी। पत्थर के औजारों का निर्माण।
पत्थर के औजारों को कैसे बनाया जाता होगा, इस बारे में इतिहासकारों ने कुछ अनुमान लगाए हैं। पाषाण औजारों को बनाने की दो विधियां हो सकती हैं जो नीचे दी गई हैं। पत्थर से पत्थर को टकराना। इस तरीके से औजार बनाने के लिए एक हाथ में एक पत्थर को लेकर उस पर दूसरे पत्थर से वार किया जाता था। ऐसा तब तक किया जाता था जब तक कि सही आकार न मिल जाए और वह हथियार न बन जाए। नेक्स्ट, दबाव शल्क तकनीक। इस विधि में क्रोड जिस पत्थर से औजार बनाना हो को किसी सख्त सतह पर रख दिया जाता था, फिर इसे किसी बड़े पत्थर से पीट पीट कर सही आकार दिया जाता था। दाऊजली हेडिंग, यह पुरास्थल ब्रह्मपुत्र घाटी में स्थित है। यहाँ से खरल और मूसल मिले हैं। कहाँ से? दाऊजली हेडिंग से। यह कहाँ पर है? ब्रह्मपुत्र की घाटी में, जो सामान्यतः कहाँ पर है? भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र में। इससे पता चलता है कि वहाँ के लोग भोजन को पीसा करते थे। यहाँ से जेडाइट नामक का पत्थर भी मिला है। कौन सा? जेडाइट। यह एक हरे रंग का पत्थर होता है जिससे औजार बनाए जाते थे। इतिहासकारों का मानना है कि जेडाइट चीन से आया होगा। इससे यह पता चलता है कि लोगों का संपर्क दूसरे स्थानों के लोगों से होता होगा। हम चल अब हम बात करते हैं अपने क्विज टाइम की। तो पहला क्वेश्चन, सबसे पहला पालतू जानवर कौन सा था? कुत्ता, भेड़, बकरी, उपरोक्त सभी। तो कौन सा? कुत्ता। इसके बाद भेड़ और बकरी पाले गए। नेक्स्ट, सबसे प्राचीन फसल कौन सा है? गेहूं, जौ, चावल, मक्का, उपरोक्त सभी। तो कौन सी है? गेहूं और जौ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नवपाषाण युग के औजार कैसे थे? अधिक धारदार और पैने। उन औजारों पर पॉलिश चढ़ा होता था। ऑप्शन है केवल एक सही, केवल बी सही, ए और बी दोनों सही, ए और बी दोनों गलत। तो कौन? सी, ए और बी दोनों सही। नेक्स्ट, किस युग में पहिए का आविष्कार हुआ? पहला पुरापाषाण काल, नवपाषाण काल, मध्यपाषाण काल, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो कौन? नवपाषाण काल। नेक्स्ट हम देखते हैं लोगों के बसने की प्रक्रिया कब शुरू हुई। इसका आंसर आप कमेंट करके दे सकते हैं। तो पहला ऑप्शन है बारह हज़ार वर्ष पहले, दस हज़ार वर्ष पहले, पंद्रह हज़ार वर्ष पहले, तेरह हज़ार वर्ष पहले। इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही साथ आप हमें ये भी बता सकते हैं कि आपको इस वीडियो का कौन सा सेगमेंट अच्छा लगा और आपको हमारी ये श्रृंखला कैसी लग रही है, इस बारे में भी कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आपका हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।